दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप थ्री best browser. तो देखो यार, अगर आपके भी दिमाग में ना ब्राउजर्स को लेकर के कंफ्यूजन दौड़ता रहता है कि भाई हम अपने Laptop या pc में कौन सा ब्राउज़र इंस्टॉल करें, कौन सा ब्राउज़र यार सबसे मस्त रहेगा, परफेक्ट रहेगा, तो आज की इस वीडियो को देख लो गाइस। यहाँ पे जो टॉप थ्री ब्राउजर्स मैं आपको बता रहा हूँ ना भाई, बेस्ट इन क्लास ब्राउजर्स है। आप चाहो तो इन तीनों में से कोई एक आपको यूज़ करना है, नहीं तो आप चाहो तो तीनों के तीनों यूज़ कर सकते हो। और मैं किस तरह से इन ब्राउजर्स को भाई हैंडल करता हूँ, यूज़ करता हूँ, सारी चीज़ें यार आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। क्योंकि अक्सर जब भी कोई नया Laptop या pc वगैरह परचेज करता है तो भाई इन्हीं सब चीज़ों के साथ खेलता रहता है। स्टार्टिंग में जो भी यूजर्स होते हैं कि ब्राउजर कौन सा यूज़ करे, सॉफ्टवेयर कौन सा इंस्टॉल करे, फलाना डिमका, जबकि वो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं किसी भी पर्टिकुलर यूजर्स के लिए, ठीक है। कोई भी आप ब्राउजर यूज़ करो भाई, सभी में आपको सर्फिंग ही करना है। लेकिन क्या है कि फीचर्स के वजह से लोग थोड़ा सा ब्राउजर के पीछे भागते रहते हैं और मतलब कि कंफर्ट चाहते हैं कि मतलब कि सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा आसान हो जाए कि भाई हमें कुछ करना ना पड़े, बस एक क्लिक करे सारा काम हो जाए। लेकिन देखो इतना तो पॉसिबिलिटी भाई आने में बहुत ज़्यादा वक्त अभी लगेगा, लेकिन काफ़ी हद तक भाई ब्राउज़र बहुत अच्छे से भाई इंप्रूव हो चुकी है आज के समय में। और वही तीन ब्राउज़र मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ भाई। नो डाउट इसमें आपका फेवरेट ब्राउज़र भी होगा जिसे लोग सदियों से यूज़ करते हुए आ रहे हैं। तो गाइस अगर आप इस चैनल पे नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो और साथ में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस करना भूलना मत। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सो लेट्स बिगिन। तो यहाँ पे जो तीसरे नंबर पे मैंने ब्राउजर रखा है गाइस, उसे देख करके थोड़ा सा आप शॉक हो जाएंगे। वो है गाइस आपका अपना और प्यारा क्रोम ब्राउजर, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ठीक है। देखो ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर और काफ़ी पुराना ब्राउज़र है जो कि इंडस्ट्री में काफ़ी पहले से चलता हुआ आ रहा है। और अगर आप कहीं भी किसी भी सेक्टर में जाओगे ना, सभी के Laptop या pc में, यहाँ तक कि स्मार्टफोन में भी आपको यार क्रोम ब्राउज़र ही प्राइमरी ब्राउज़र आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, एक तरह का ये ब्रांड आप इसे समझ सकते हो, ठीक है, कि ये ब्रांड बन चुका है और ये गूगल का खुद का प्रोडक्ट है। लेकिन यार देखो तीसरे नंबर पे रखने की मेरी बस एक ही वजह है इस ब्राउज़र को, वो है गाइस फीचर्स। हालांकि मैं भी खुद इसे यार as a primary browser use करता हूं और अभी भी मैं अपने स्मार्टफोन, Laptop हर एक जगह भाई इसी को ज़्यादातर एक्सेस करता हूं। लेकिन फिर भी यार फीचर्स के मुकाबले अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये ब्राउज़र अभी भी थोड़ा सा लैक करता है। तो चलिए मैं कुछ फीचर्स आपको दिखाता हूँ, बाकी वीडियोस में आपको आइडिया लग जाएगा कि आखिर मैंने इसे तीसरे नंबर पर क्यों रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहला आपको कुछ जो देखो, और यहाँ पे मैं वही फीचर्स आप सभी के साथ शेयर करूंगा ना जो नॉर्मल यूजर्स को या डेली बेसिस पे चाहिए होता है, ठीक है। ऐसा ज़्यादा हाईफाई टेक्निकल चीज़ों के बारे में आपको मैं बात नहीं करूंगा, ठीक है। तो जो नॉर्मल या जो ज़्यादातर यूजर्स होता है भाई, किसी भी आप सेक्टर में, इंडस्ट्री में चले जाओ, जहाँ पे ब्राउजर्स को जिस तरह से यूज़ किया जाता है वही सारे बेसिक फीचर्स वगैरह जो होते हैं वो सारी चीज़ें मैं आप सभी के साथ बताने वाला हूँ, ठीक है। तो कोई भी ज़्यादा मैं एडवांस बातें आपके साथ नहीं करूँगा। तो यहाँ पे देखो सबसे पहला जो ऑप्शन है गाइज कि जो सर्फिंग होता है, लाइक जैसे टेक्सुअल बेस, इमेजेस बेस या वीडियो वगैरह, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो बिल्कुल फ्लुएंट तरीके से। और वन ऑफ द सबसे फास्ट ब्राउज़र है भाई ये, ठीक है। इसमें तो इसे कोई भी बीट नहीं कर सकता। क्रोम ब्राउज़र कहीं ना कहीं सबसे फास्ट ब्राउज़र है सर्फिंग के केस में, ठीक है।
अब मैं आपको थोड़ा सा कुछ इसके फीचर्स बताता हूँ कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाता है और क्या क्या फीचर्स इसमें एक्स्ट्रा ऐड हुए। तो यहाँ पे एक सबसे अच्छा फीचर जो अभी फिलहाल ऐड हुआ है वो है रीडिंग मोड का। मैं आपको थोड़ा सा एक सेकेंड, ये एक मैंने स्टोरी यहाँ पे ओपन करके रखा है, देखो कुछ इस तरह से है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आप रीडिंग मोड इसका ओपन करके दिखाता हूँ और इस ब्राउजर का मुझे रीडिंग मोड यार काफ़ी ज़्यादा मस्त लगता है भाई, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, सिंपली यहाँ पे टॉप पे आपको मिल जाएगा ऑप्शन, नहीं तो आप, आप किसी भी पर्टिकुलर पोस्ट पे राइट क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आप नीचे आ जाओ और यहाँ पे भी देखो ओपन इन रीडिंग मोड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इस पर आप सिंपली क्लिक कर दो और आपका जो पोस्ट है भाई यहाँ पे देखो साइड बार में मतलब कि रीडिंग मोड में ओपन हो जाएगा। इसमें होता क्या है ना कि यहाँ पे जो भी आपको इमेजेस या एडवर्टाइजमेंट्स वगैरह आपको दिखाई देगा ना, वो आपको भाई यहाँ पे परेशान नहीं करेगा। यहाँ पे बिल्कुल नीट एंड क्लीन आप जो ये टेक्स्ट को गैस वो पढ़ सकते हो, मतलब कि स्टोरी का आप पूरा मजा यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। अगर आपको इस साइज से दिक्कत आ रहा है ना कि साइड बार में इतनी छोटे से में दिख रहा है भाई हमें मजा नहीं आ रहा, तो आप ये देखो यहाँ पे एक स्लाइडर मिलेगा, इसे ड्रैग करके बस आप इसे मतलब कि लेफ्ट साइड ले जाओ भाई, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। आपका ये देखो जो पोस्ट है वो काफ़ी लंबा चौड़ा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। और यहाँ पे आप लिटिल बिट चेंजेस भी कर सकते हो, जैसे आप टेक्स्ट को यहाँ से देखो बड़ा भी कर सकते हो, छोटा भी कर सकते हो। और यहाँ पे लिंक का है ऑन ऑफ आप कर सकते हो। लिंक से मेरा मतलब है जैसे यहाँ पे कुछ लिंक्स वगैरह आपको दिखाई देगा, जैसे मैं एक सेकंड इसे अभी ऑन कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखो आपको लिंक्स नजर आएंगे, ये देखो, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आप फर्दर पेज पे चले जाओगे, लेकिन अगर आप चाहते हो इन सब चीज़ों को ऑफ करना तो आप सीधा इस पर क्लिक कर दो, तो देखो लिंक ऑफ हो जाएगा, तो आप ये क्लिकेबल लिंक नहीं रहेगा, ठीक है। तो आप यहाँ से वाइड भी कर सकते हो अपना वेरी वाइड, वाइड, स्टैंडर्ड, ठीक है। तो इस तरह का कुछ फीचर्स आपको इस पर्टिकुलर क्रोम ब्राउजर में रीडिंग मोड में देखने को मिल जाता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे कुछ आपको ज़्यादा चीज़ मिलता नहीं है। और यहाँ पे आप dark mode, light light mode वगैरह आप चेंजेस कर सकते हो कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये एक अच्छा फीचर है भाई, रीडिंग मोड आपको देखने को मिलता है, काफ़ी नीट एंड क्लीन। अब अगली बात करूँ तो अगर मान लीजिए अगर आपको इस पर्टिकुलर पेज को ना एज अ ऐप मतलब कि यूज़ करना है, काफ़ी लोग यार मतलब कि एज अ ऐप यूज़ करना पसंद करते हैं। ऐप से मेरा मतलब है, मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ, उससे आपको ज़्यादा आइडिया लगेगा। जैसे ये पेज है, ठीक है, इसे आप एज अ ऐप मतलब कि एक अलग तरीके का आपको विंडो नहीं ना ही ब्राउज़र, वो एज अ ऐप काम करेगा, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग्स में ये जो थ्री डॉट है टॉप पे, इस पर क्लिक करना है, नीचे आ जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा देखो सेव एंड शेयर का, ठीक है। इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है देखो इंस्टॉल पेज एज ऐप, ठीक है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना तो आपका जो ये पर्टिकुलर ऐप है ना भाई, वो एज अ सॉरी आपका जो ये पर्टिकुलर पेज है गाइस वो एज अ ऐप काम करेगा, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। ये देखो बिल्कुल मतलब कि आपको लगेगा कि आपने एक नया प्रोजेक्ट ओपन कर रखा है, नया ऐप ओपन कर रखा है, कुछ इस तरीके से ये वर्क करेगा, ठीक है। आप चाहो तो इसे अपने टास्क बार वगैरह में पिन भी कर सकते हो, आप चाहो तो इसे अपने डेस्क टॉप में भी एज अ शॉर्टकट यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो वो सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिल जाता है। तो ये भी जो ऐप इंस्टॉलिंग का फीचर है ये भी मुझे काफ़ी कमाल लगता है और ये अधिकतर ब्राउजर में आपको सभी ब्राउजर में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ठीक है, तो एक तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया रीडिंग मोड हो गया, बाकी एक हो गया गाइस यहाँ पे आप किसी भी पर्टिकुलर पेज को एज अ ऐप यूज कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। और जो वो बेसिक बुकमार्क, डाउनलोडिंग हिस्ट्री वगैरह वो सारे फीचर्स आपको देखने को मिलता है।
अगर मैं सिक्योरिटी के पर्पज़ से बात करूँ ना तो मैं आपको इतना बताना चाहूँगा कि देखो अभी जितने भी पॉपुलर ब्राउज़र है ना, सभी की जो सिक्योरिटी है वो अच्छी खासी है, टाइट है, ठीक है। तो सिक्योरिटी को लेकर के आपको उतना ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि देखो सिक्योरिटी ना ब्राउज़र के ही तौर पे पूरी अच्छी तरह से अपने कंप्यूटर को सिक्योर नहीं कर सकते हो, क्योंकि उसके लिए आपको अलग से एंटीवायरस रखना पड़ेगा। इसके ऊपर मैं एक अलग वीडियो आपको दे दूंगा किस तरह से आपको एंटीवायरस अपने पीसी या लैपटॉप में इंस्टॉल करना है और कौन सा करना भाई। और कोई पेड एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर मैं आपके साथ शेयर नहीं करने वाला हूँ। इस चैनल का बस पर्पस है जितने भी भाई फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर से जो अच्छे से अच्छे सॉफ्टवेयर है वो सभी मैं आप सभी के लिए लेके आऊँ, ठीक है। और जो एंटीवायरस मैं यूज़ करता हूँ ना भाई बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और हंड्रेड परसेंट फ्री है। अगर आपको इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना, इसके ऊपर भी मैं बहुत जल्द वीडियो आप सभी के साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे पीडीएफ मोड आपको दिखा देता हूँ कि पीडीएफ फाइल मतलब कि क्रोम ब्राउजर में किस तरह से ओपन होता है और उसमें क्या-क्या फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि अक्सर ज़्यादातर लोग यही सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हम चले जाते हैं भाई अपने थोड़ा सा डाउनलोड मोड पे और यहाँ पे एक पीडीएफ है मेरे पास, तो इसे मैं क्रोम ब्राउज़र में ओपन करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये रहा क्रोम ब्राउज़र, इसे मैं इसमें ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखो जब भी आप पीडीएफ वगैरह ओपन करोगे तो कुछ इस तरह से आपको लेआउट नजर आएगा। तो ऊपर में टॉप में आपको देखो यहाँ पे जूम आउट जूम इन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, वाइड वगैरह भी आप कर सकते हो और पेजेस को आप रोटेट भी कर सकते हो। बाकी पेज चेंजेस करना है वो आप यहाँ से कर सकते हो, डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे देखो एक एनोटेशंस का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को तो मिलता है, लेकिन एनोटेशंस के नाम पे जो क्रोम है गैस कुछ भी प्रोवाइड नहीं करता है। एनोटेशन से मेरा मतलब है कि यहाँ पे जैसे वो होता है ना हाईलाइट वगैरह करने का फीचर्स आपको देना चाहिए, मतलब कि क्रोम को, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो बेसिक सा बस आप पीडीएफ को ओपन करके यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो, बाकी इसमें कुछ भी एनोटेशन के नाम पे चेंजेस वगैरह नहीं कर सकते, ठीक है। तो यार देखो इतना ही फीचर्स यार जो ज़्यादातर यूजफुल फीचर्स है वो आपको इस क्रोम ब्राउजर में देखने को मिलेगा और वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया। बाकी जो एक्सटेंशंस वगैरह ये ज़्यादा जानने वाली चीज़ें नहीं है भाई, ये बेसिक सा चीज़ें है, ठीक है। यहाँ पे हर एक तरह का एक्सटेंशंस वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हो और सबसे ज़्यादा जो एक्सटेंशंस है भाई आपको क्रोम ब्राउजर में ही देखने को मिलेगा, ठीक है। आप चाहो तो यार क्रोम ब्राउजर को टोटली भाई एक एडवांस ब्राउजर में बदल सकते हो एक्सटेंशंस के थ्रू। इसके ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो, डेडिकेटेड वीडियो आप सभी के साथ शेयर कर दूंगा, क्योंकि देखो यार मैं भी ज़्यादातर यूज टू हो चुका हूँ क्रोम के साथ और मैं क्रोम को यूज़ करता हूँ, तो प्रॉपरली सिक्योर करके काफ़ी सारे एक्सटेंशंस का यूज़ करके मैंने इसे एक एडवांस ब्राउजर में क्रिएट कर दिया है, ठीक है। लेकिन फिर भी भाई उन फीचर्स को, कुछ कुछ फीचर्स है जिसे हम एक्सटेंशन के थ्रू कवर नहीं कर सकते क्रोम ब्राउजर में। तो भाई ये था क्रोम ब्राउजर की कहानी और काफ़ी अच्छा neat and clean light browser है भाई, ठीक है। इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपली गूगल में टाइप करो भाई, आपको मिल जाएगा, ठीक है, वो बताने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब हम अपने सेकंड ब्राउज़र की तरफ चलते हैं भाई कि सेकंड नंबर पे आखिर मैंने कौन सा ब्राउज़र रखा है। और देखो यहाँ पे जो फीचर्स थे यूजेबल वो सारे फीचर्स मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसके अलावा क्रोम ब्राउज़र में कुछ ऐसा हाईफाई एडवांस फीचर्स नहीं मिलता है जिसे मुझे कवर करने की ज़रूरत थी, ठीक है ना। तो अब मैं सेकेंड ब्राउज़र की तरफ जाता हूँ, ठीक है। तो सेकेंड नंबर पर जो ब्राउज़र आता है गाइस वो है ओपेरा ठीक है। और इस ब्राउज़र का ना जो लुक एंड फील है भाई, इसके आप दीवाने हो जाओगे, क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक मॉडर्न टाइप आपको लुक देने वाला है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ठीक है। आपको मतलब कि क्रोम से काफ़ी हट के ये ब्राउज़र खिल के सामने आता है, तो काफ़ी लोग क्या है ना इसके दीवाने हो जाते हैं भाई, जैसे मैं हो गया था और मैं इसे अनइंस्टॉल नहीं कर पाता इसके जस्ट लुक के बदौलत। और इसमें कुछ ऐसे भी फीचर्स है जिसके कारण मैं इसे भी यूज़ करता हूँ अपने पीसी में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्रोम ब्राउज़र का लेआउट आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा और लेफ्ट साइड में यहाँ पे आपको एक पैनल देखने को मिलेगा जहाँ पे कुछ शॉर्टकट एप्लीकेशंस वगैरह भी आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, एम्बिड कर सकते हो, ठीक है। जहाँ पे एप्लीकेशंस, एक्सटेंशंस वगैरह हर एक चीज़ एम्बिड हो जाता है, लेकिन यूआरएल को छोड़ के, ठीक है। अगर मान लीजिए अगर आपको ये साइड बार में आ, किसी पर्टिकुलर पेज या गूगल की आ, पेज को अगर यहाँ पे आपको एम्बिड करना हो ताकि आप पर्टिकुलर इस पर क्लिक करके साइड बार में गूगल का भी एक्सेस वगैरह कर पाए, तो वो चीज़ पॉसिबल नहीं है भाई इसमें, ठीक है। ये मैं आपको बता देता हूँ भाई, काफ़ी लोग भाई ट्राई करेंगे इस चीज़ को, तो वो मैं पहले ही बता देता हूँ, ठीक है। अभी आपको बेहतर आइडिया लग जाएगा, अभी जो अगला ब्राउज़र में बताऊंगा ना उसमें ये फीचर आपको मिल जाएगा, ठीक है, कि साइड बार में आप गूगल का भी एक्सेस ले सकते हो। यहाँ पे वही लिमिटेड आपको मतलब कि टूल्स वगैरह मिल जाएंगे जिसे आप एम्बिड कर सकते हो साइड बार में, ठीक है। तो ये कुछ भाई आपको लुक देखने को मिलेगा। अब मैं आपको थोड़ा सा इसका पीडीएफ मोड भी दिखा देता हूँ और बाकी फीचर्स वगैरह भी अभी हम देख लेंगे, ठीक है। तो पीडीएफ मोड हम देख लेते हैं, राइट क्लिक करते हैं इस पीडीएफ पे और इस बार हम इसे ओपेरा में भाई ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ भी देखो बिल्कुल क्रोम की तरह ही आपको बेसिक लेआउट देखने को मिलेगा, ठीक है। ऊपर जूम आउट जूम इन वगैरह कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो। और यहाँ भी एनोटेशन के नाम पे आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। ये बेसिक चीज़ें आपको मिलती जो अक्सर ब्राउज़र में तो भाई होना ही चाहिए, फिर भी ये इसे एनोटेशन का नाम देता है, पता नहीं क्यों यार, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से आपको कुछ ये लेआउट मिलता है, तो ये बिल्कुल क्रोम की तरह है, ठीक है। तो इसमें भी आपको कुछ पीडीएफ रीडिंग में कुछ ऐसा एडवांस नहीं मिलता है। अब मैं आपको थोड़ा सा इसका रीडिंग मोड दिखा देता हूँ कि इसमें रीडिंग मोड किस तरह से काम करता है। तो एक काम करते हैं, वहाँ से क्रोम से यार उस स्टोरी को उठा लेते हैं, सॉरी वहाँ पे शायद मैंने हटा दिया, तो यहाँ पे हम लिख ही लेते हैं, ठीक है, हिंदी स्टोरी कहानी लिख लेते हैं। उसके बाद मैं आपको इसका रीडिंग मोड भी दिखा देता हूँ भाई, ठीक है, इसमें रीडिंग मोड किस तरह का काम करता है। तो यहाँ पे देखो एक स्टोरी मैंने पर्टिकुलर ओपन कर लिया है, कोई एक पर्टिकुलर पोस्ट हम ओपन कर लेते हैं। अब देखो इसमें रीडिंग मोड पे ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे टॉप बार में आप देखो यहाँ पे एक बुक का आपको ये लोगो दिखाई देगा, इस पे सिंपली क्लिक कर दो तो आपका जो पोस्ट है वो रीडिंग मोड में कन्वर्ट हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। तो जो भी एडवर्टाइजमेंट्स वगैरह वो आपके पेज से गायब हो जाएगा और आप बिल्कुल आसानी से अपने कंटेंट को रीड कर पाओगे। और यहाँ पे टॉप पे देखो कस्टमाइज अपीयरेंस का भी ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे सेम है जैसे क्रोम में ऑप्शन था ना, क्रोम में जो रीडिंग मोड में ऑप्शन था वही सारे बेसिक ऑप्शंस आपको इसमें भी देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। आप डार्क मोड यहाँ पे मतलब ये चेंजेस वगैरह कर सकते हो और फॉन्ट साइज आप बड़ा छोटा यहाँ से कर सकते हो कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। लेकिन इसका रीडिंग मोड अगर मैं कहूँ तो क्रोम से ज़्यादा बेहतर नहीं है भाई, ठीक है। क्रोम का ज़्यादा स्मूथ है जहाँ तक कि मैंने एनालाइज किया भाई, ठीक है। इसका थोड़ा सा आपको बगी टाइप लगेगा, लेकिन रीडिंग मोड मतलब कि काम अच्छे से कर लेता है, ऐसा नहीं है कि पूरा कचड़ा है भाई, ठीक है, काम अच्छे से कर लेता है। लेकिन एक ऑप्शन इसमें नहीं है कि पर्टिकुलर पोस्ट पे आप राइट क्लिक करके रीडिंग मोड पे जा सकते हो, और वो चीज़ आपको क्रोम में देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप जैसे राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो आपको रीडिंग मोड का कहीं भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, मतलब कि आप पर्टिकुलर पेज को ना पीडीएफ में सेव कर सकते हो। देखो सेव एज पीडीएफ, लेकिन ये एक ऐसा एडवांस फीचर नहीं है भाई, क्योंकि गाइस देखो पीडीएफ में ना आप पर्टिकुलर पेज को ना जस्ट प्रिंट पे भी क्लिक करके सेव कर सकते हो, और ये प्रिंट का ऑप्शन ना हर एक ब्राउजर में आपको मिलेगा। जैसे आप प्रिंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो फर्स्ट आपका पीडीएफ का ही ऑप्शन आएगा, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से। यहाँ पे देखो पीडीएफ का ऑप्शन आएगा, सेव एज पीडीएफ, आप बस क्लिक कर दो, सेलेक्ट कर लो, उसके बाद सेव कर दो, आपका पीडीएफ में सेव हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जस्ट एक कन्वीनियंट के लिए यहाँ पे इस पर्टिकुलर ब्राउजर ने यहाँ पे ऐड कर दिया सेव एज पीडीएफ, ताकि जैसे आप एक क्लिक करोगे तो आपका ये जो पेज है वो पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगा, नहीं तो आप प्रिंट पे भी जाके कर सकते हो। तो उतना ज़्यादा लेजिट फीचर भी इसे नहीं कहेंगे, ठीक है। तो रीडिंग मोड आपको मिल जाता है जो कि इसका बिल्कुल क्रोम की तरह है। बाकी यहाँ पे साइड पैनल का जो एक एडवांस मोड आपको मिल जाता है, जहाँ से काफ़ी टूल्स को आप एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो चैट जीपीटी, व्हाट्सअप, मैसेंजर्स वगैरह भी यहाँ पे इंक्लूडेड है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे एआई का भी इंटीग्रेशन किया गया है गाइस इस पर्टिकुलर ब्राउजर के अंदर, और one of the best AI का इंटीग्रेशन मैं कहूँगा चैट जीपीटी के बाद। देखो चैट जीपीटी का अभी तक तो कोई ऐसा मतलब कि जो एआई है गाइस वो मुकाबला नहीं कर पाया जैसा चैट जीपीटी कंटेंट जनरेट करके देता है। लेकिन जहाँ तक मैंने यार मतलब कि रिसर्च किया, जहाँ तक मैंने एनालाइज किया, मैंने खुद डीपली भाई इस जो ये एआई है गाइस, और इसका नाम है आर्या, ठीक है, मतलब कि ये खुद मतलब कि ओपेरा का ही बनाया गया खुद का एआई इंजन है, ठीक है, मतलब ये गूगल वगैरह के थ्रू बनाया गया नहीं है, और ये काफ़ी परफेक्टली काम करता है भाई, ठीक है। और जो भी क्वेश्चंस वगैरह आप पूछोगे ना भाई, एक्यूरेट आंसर, बिल्कुल सिंपल सटीक आंसर ये आपको निकाल के देगा ये एआई, ठीक है। और ये हंड्रेड परसेंट फ्री है। और जैसे कि आप जानते हो चैट जीपीटी में अब भाई नखरे शुरू हो गए, ठीक है, उसका मतलब कि बड़ा प्लान वगैरह सब्सक्रिप्शन वगैरह लेने की ज़रूरत पड़ रही है, लेकिन ऐसा इसमें कुछ नहीं है। ये खुद भाई क्रोम ब्राउज़र, सॉरी, ये खुद भाई ओपेरा ब्राउज़र का ही इंटीग्रेटेड एआई इंजन है जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री है। और इस चीज़ को मैंने स्पेशली भाई इसी एआई से पूछा हुआ है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ पूछ के, ठीक है। देखो यहाँ पे आर्या एआई इज फ्री, देखो अभी ये खुद आपको अपने सामने बता देगा। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, yes Aria is a free service in Opera browser. तो अगर आप इस ब्राउजर का यूज करते हो तो अनलिमिटेड आप इस पर्टिकुलर एआई टूल का यूज कर सकते हो। और ये टेक्स्ट बेस ही काम नहीं करता भाई, यहाँ से आप इमेजेस भी जनरेट कर सकते हो। मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, ठीक है। देखो यार वीडियो थोड़ी लंबी बन रही है लेकिन इन्फॉर्मेटिव है भाई, पूरा देखोगे तो आपकी ये जो ब्राउजर वाली कैटेगरी है ना, जहाँ पे आप काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज रहते हो भाई, ये काफ़ी हद तक कम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ जनरेट एलिफेंट, एलिफेंट इमेज नियर रिवर, ठीक है। देखो मैंने इतना लिखा है, अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सेंड कर देता हूँ। अब देखते हैं क्या रिजल्ट हमारे सामने निकल के आता है। और इस एआई की यार खास बात मुझे भाई यही लगी भाई, और देखो कुछ ऐसा एआई का ना इंटीग्रेशन आपको क्रोम ब्राउज़र में देखने को नहीं मिलेगा, अभी तक तो भाई नहीं आया है। और गूगल बार्ड वगैरह की अगर मैं बात करूँ या जो जेमिनी वगैरह आया भाई, ये इतना ज़्यादा यार अच्छे से वर्क नहीं करता यार। मैंने इनको खुद अपने लेवल पे भाई चेक किया, ठीक है। और ये जो आर्या का एआई, मैं इससे बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस हुआ भाई, आप खुद यूज़ करके देखना तो फिर आपको मालूम चलेगा। देखो भाई यहाँ पे मैंने क्या लिखा था, ठीक है, कि मुझे हाथी चाहिए रिवर के आजू बाजू, तो यहाँ पे देखो पीछे एक छोटा सा रिवर आपको दिखाई देगा और हाथी आगे। क्या ब्यूटीफुल इमेज यहाँ पे निकल के आ चुकी है और अनलिमिटेड इमेज आप यहाँ से जनरेट कर सकते हो, बस आपको अपने कमांड पे काम करना आना चाहिए, ठीक है। तो ये वन ऑफ द बेस्ट और काफ़ी अच्छा फीचर आपको देखने को मिलता है एआई। और इस ब्राउज़र को यूज़ करने का बस मेरा यही पर्पस है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक एआई का फीचर अच्छा सा देखने को मिल जाता है और एक और फीचर मिलता है वो सिक्योरिटी से रिलेटेड है, चलिए आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो देखो सिक्योरिटी में आपको ना यहाँ पे एड ब्लॉक और ट्रैकर ब्लॉक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आपको क्रोम ब्राउजर में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये जो सेटिंग है ना टॉप में, ये जो बैटरी के ऑप्शन के बगल में अगर आप क्लिक करोगे तो देखो काफ़ी सारे फीचर्स है भाई ओपेरा में। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो मैं दे सकता हूँ, ठीक है। तो उसके ऊपर भी मैं सोचूंगा कि वीडियो बनाना चाहिए या नहीं, हालांकि अभी मैं इसमें सारे फीचर्स कवर नहीं कर सकता, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें गैस वही मैं आपको बता रहा हूँ। देखो साइड पैनल का जो ये साइड बार है इसे भी आप चेंज कर सकते हो, ठीक है, लेफ्ट राइट या फिर ऑटो हाइड वगैरह आप कर सकते हो। और यहाँ पे देखो नीचे प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में आपको ब्लॉक ऐड और ब्लॉक ट्रैकर का भी ऑप्शन मिल जाता है। मतलब ये कुछ भी ऐसा अगर आप अनयूज्ड वगैरह वेबसाइट ओपन करते हो ना जिसमें काफ़ी ज़्यादा भर भर के एड्स वगैरह आते हैं, जैसे कोई सॉफ्टवेयर वगैरह आपको अगर डाउनलोड वगैरह करना होता है तो उस केस में आप एपीके वगैरह वेबसाइट्स पे जाते हो तो वहाँ पे आप जानते हो यार हर एक तरह के एड्स वगैरह देखने को मिलता है। तो उन एड्स से अगर आपको बचना है और फ्लुएंट तरीके से आप ब्राउजिंग सर्फिंग करना है तो ये ब्राउज़र आपको यूज़ करना चाहिए। और यहाँ पे आपको देखो एड ब्लॉकर और एड ट्रैकर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो एड वगैरह कुछ भी शो नहीं होगा। जैसे ही आप देख सकते हो अभी ऑन है तो यहाँ भी एडसेंस के एड्स वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। अगर मैं इसे यहाँ से ऑफ कर दूंगा और इसे रिफ्रेश करूंगा तो आप देखना यहाँ पे एडसेंस के एड्स वगैरह आपको दिखाई देने लग जाएंगे। देखो यहाँ पे सारे एड्स यहाँ हमारे सामने यहाँ पे विजिबल हो गए, ठीक है। तो अगर इन सब चीज़ों से अगर आप छुटकारा चाहते हो तो सिंपली आप इस सेटिंग्स पे आ जाओ और यहाँ पे ऐड ब्लॉक कर दो बस। तो आपका जो ऐड है गाइस हंड्रेड परसेंट ब्लॉक हो जाएगा और कोई भी यहाँ पे आपको एड्स दिखाई नहीं देगा और नीट एंड क्लीन आप अच्छे से अपना कंटेंट का मजा ले पाओगे। बाकी ट्रैकर का भी ऑप्शन वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। और यहाँ पे एक और एडवांस ऑप्शन मिलता है आपको वीपीएन का, ठीक है। तो काफ़ी हद तक आप इसे फ्री में यूज़ कर सकते हो।
और वीपीएन काफ़ी हद तक आपकी ब्राउजिंग एक्सपीरियंस को भाई इंक्रीज़ कर देगा और सिक्योरिटी को भी आपका बढ़ा देगा, ठीक है। तो देखो यही दो पर्पस है जिस वजह से मैं इस ओपेरा ब्राउज़र को यूज़ करता हूँ। पहला तो गाइस इसका जो एआई है, जो आर्या मॉडल है, ये मुझे बहुत पसंद आया भाई, इसे मैं अधिकतर यूज़ करता हूँ और अभी फ़िलहाल मैं चैट जीपीटी से ज़्यादा भाई इसी का यूज़ करता हूँ, ठीक है, हर एक चीज़ के लिए। बाकी वीपीएन का भी मैं कभी कभार जैसे अगर जैसे मैं ब्लॉगिंग वगैरह करता हूँ तो उसमें जैसे इंटरनेशनल वगैरह टारगेटिंग करना होता है तो उस केस में मैं यहाँ पे वीपीएन का भी यूज़ करता हूँ, जिस पर्पज़ से मैं इस ब्राउज़र का यूज़ करता हूँ भाई, ठीक है। बाकी यहाँ पे लेआउट वगैरह आपको कुछ स्टैंडर्ड देखने को, मॉडर्न देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ था भाई ब्राउज़र। बाकी यहाँ पे कुछ ऐसा ज़्यादा हाईफाई जानने वाली चीज़ें नहीं है और जो वो ऐप इंस्टॉल वगैरह का फीचर है वो सारे फीचर्स आपको इस पर्टिकुलर ब्राउज़र में भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। और सिक्योरिटी पे भी आपको सारी चीज़ें यहाँ पे मतलब कि मिल जाएगी, ठीक है। प्राइवेसी वगैरह आपका बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। बाकी इंकग्निटो मोड, प्राइवेट मोड वगैरह सारी चीज़ें वो तो हर एक ब्राउज़र में जनरल सी बात है वो आपको मिलता ही है, ठीक है। तो ओपेरा ब्राउज़र के बारे में अब इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। अगर आपको इसको इंस्टॉल करना है तो भाई बस क्रोम में जाकर के सर्च करो, सॉरी क्रोम ही बोल रहा हूँ। देखो देखो क्रोम एक ऐसा मतलब कि एक ब्रांड बन चुका भाई, हर एक के मुंह में ना क्रोम ब्राउज़र सबसे पहले आएगा यार, इतना तो मैं बता देता हूँ। और अभी भी यार कितने भी एडवांस ब्राउज़र क्यों ना आ जाए, लेकिन मैं यार क्रोम ब्राउज़र को छोड़ ही नहीं पाता, क्योंकि यार एक यूज टू हो चुका हूँ ना मैं उसके साथ, बिल्कुल उसके साथ मैं कनेक्ट हो चुका हूँ। और इस ब्राउज़र को मैंने हर एक एक्सटेंशंस के साथ भाई एक स्ट्रॉन्ग ब्राउज़र बना दिया है। इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो लाऊंगा भाई, ठीक है, बहुत जल्द। अब चलिए हम नंबर वन ब्राउज़र की तरफ बढ़ते हैं भाई। ओपेरा की काफ़ी हमने बातें कर ली है, तो आप चाहो तो इस ब्राउज़र को भी यूज़ कर सकते हो। अब नंबर वन पे जो हमारा ब्राउज़र आता है गाइस वो है भाई माइक्रोसॉफ्ट का अपना खुद का एज ब्राउज़र। देखो यार माइक्रोसॉफ्ट का अपना पहले एक पुराना ब्राउज़र था एक्सप्लोरर नाम से, जिसे यार माइक्रोसॉफ्ट ने बंद कर दिया, मतलब उस पर सर्विसेज वगैरह देना पूरी तरह से माइक्रोसॉफ्ट ने बंद कर दिया। हालांकि अभी भी वो ब्राउज़र गूगल पे एग्जिस्ट करता है, ठीक है, ऐसा नहीं कि पूरी तरह से डेड हो गया भाई, अभी भी है, लेकिन उस पर अब माइक्रोसॉफ्ट का कोई भी सर्विस वगैरह नहीं है। तो अब माइक्रोसॉफ्ट ने भाई एज नया ब्राउज़र लॉन्च किया, जिसमें गाइस माइक्रोसॉफ्ट ने यार भर भर के फीचर को ऐड कर दिया भाई। और ये ब्राउज़र यार मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, अभी आपको खुद पसंद आएगा जब आप इसके फीचर्स वगैरह देखोगे। यहाँ पे देखो यार एक फीचर मैं एक दो फीचर्स मिस कर गया था भाई ओपेरा वगैरह में, मैं वो भी आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। यहाँ पे आपको ना स्क्रीनशॉट वगैरह का भी पहले से ही फीचर देखने को मिल जाता है, ठीक है। देखो आपको क्रोम ब्राउजर में ऐसा नहीं कि ये फीचर आपको नहीं मिलेगा, आप एक्सटेंशंस के थ्रू ये सारी चीज़ें आप मतलब कि कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको प्री इंस्टॉल मिल जाता है। देखो ये ये जो कैमरा का आपको सिंबल मिल रहा है, इस पर आप क्लिक करोगे तो देखो पर्टिकुलर जगह को बस आप सेलेक्ट कर लो कर्सर के थ्रू, और यहाँ से आप इसे कॉपी कर सकते हो, क्लोज कर सकते हो, कैप्चर कर सकते हो, ठीक है। और जैसे ही यहाँ से अगर आप कैप्चर करोगे उसके बाद फर्दर यहाँ पे और भी कुछ ऑप्शंस आ जाते हैं एनोटेशन से रिलेटेड, जो कि काफ़ी अच्छा है, ठीक है। आप इमेजेस में हाईलाइट वगैरह करके चेंजेस वगैरह कर सकते हो, आप चाहो तो यहाँ पे टेक्स्ट वगैरह भी ऐड कर सकते हो। तो ये सब फीचर्स यार होने चाहिए भाई, ठीक है। यही सब फीचर्स की वजह से यार थोड़ा सा क्रोम मुझे यार पीछे लगता है भाई, ठीक है। ये सारे फीचर्स होने चाहिए प्री इंस्टॉल फीचर, जिससे क्या कि देखो अगर आप क्रोम में ना एक्सटेंशंस वगैरह ऐड करोगे तो थोड़ा सा यार ब्राउजिंग एक्सपीरियंस भी लैक करता है, क्योंकि लोड बढ़ता है। तो अगर प्री इंस्टॉल अगर क्रोम वगैरह पहले से ही डाल देगा तो वो अच्छे से ऑप्टिमाइज करके सारी चीज़ें कंपनी डालती है भाई, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं ये सारे जो फीचर्स है ये क्रोम ब्राउज़र में लैक है। तो ये एक अच्छा फीचर आपको मतलब ओपेरा में देखने को मिल जाता है। तो हम बात कर रहे थे अपने फर्स्ट ब्राउजर एज की, तो कुछ ऐसा लुक देखने को मिलता है गाइस, ठीक है, एज ब्राउजर का। और यहाँ भी आपको ओपेरा की तरह साइड पैनल देखने को मिल जाता है, लेकिन ये राइट साइड में है भाई, ठीक है। और इसमें आप सारी चीज़ें कर सकते हो भाई। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि उसमें आप गूगल का पेज वगैरह भाई एम्बिड नहीं कर सकते साइड पैनल में, लेकिन यहाँ पे आप कर सकते हो। देखो यहाँ पे मैंने गूगल का जो पेज है वो एम्बिड कर रखा है, इस पर आप क्लिक करो तो देखो यहाँ पे साइड बार में गूगल का पेज भी ओपन हो जाता है। तो आप यहाँ भी कुछ भी सर्च कर सकते हो, प्लस आप यहाँ पे साइड बार में भी अपना कुछ सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो आप चाहो तो यहाँ पे आपको स्प्लिट मोड का भी ऑप्शन मिलता है भाई, ये भी एक अच्छा फीचर है। ऊपर देखो टॉप पे आपको जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो भाई दो हिस्सों में आपका बढ़ जाएगा भाई, ठीक है, आपका ब्राउज़र। तो भाई आप अच्छे से मतलब कि स्मूथली दो तीन टास्क आप यहाँ पे बड़े आराम से कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप सर्च करो, यहाँ भी आप सर्च कर दो, ठीक है। एक साथ आप चाहो तो दो बंदे यहाँ पे आप काम कर सकते हो भाई, दो माउस वगैरह यूज़ करके। तो काफ़ी अच्छा फीचर आपको देखने को मिलता है। ये सब फीचर्स आपको भाई इन ब्राउजर्स में देखने को नहीं मिलेगा। तो स्प्लिट मोड का और ये साइड पैनल का एडवांस फीचर्स आपको इसी ब्राउजर में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे काफ़ी सारे टूल्स भी आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो साइड ब्राउजर में, तो साइड पैनल में जैसे आप आओगे ना तो यहाँ पे देखो ये एक बॉक्स टाइप है, ठीक है। तो ये टूल है, इस पर आप क्लिक करो तो यहाँ पे देखो प्री इंस्टॉल आपको काफ़ी सारे अमेजिंग यूजफुल टूल्स मिल जाएगा। अगर आपको इंटरनेट की स्पीड जाननी है तो स्टार्ट पे क्लिक करो, इंटरनेट का स्पीड आपको पता चल जाएगा। कैलकुलेटर का ऑप्शन आपको यहाँ पे ही मिल जाएगा, यूनिट कन्वर्टर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ट्रांसलेट का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, डिक्शनरी मिल जाएगा, और यहाँ पे वर्ल्ड क्लॉक का भी ऑप्शन मिल जाता है। अदर टूल्स भी यहाँ पे देखो, क्यू आर कोड भी जनरेट कर सकते हो, टाइपिंग भी आप कर सकते हो, स्टॉप वॉच मिल जाता है, टाइमर मिल जाता है भाई। बहुत कुछ यार एज ने इंप्लीमेंट कर दिया भाई। और, और भी एडवांस ऑप्शंस है भाई यहाँ पे, अभी आप देखते जाओ यार बस, ठीक है। यहाँ पे आपको देखो गेम्स का भी एक कॉलम मिल जाएगा, जहाँ पे आप इंस्टेंटली यहाँ पे ब्राउजर में भी अगर आप बोर वगैरह हो रहे हो तो गेम भी प्ले कर सकते हो भाई, बिल्कुल फ्री में। और मतलब कि एज का खुद का अपना एआई सिस्टम भी है, ठीक है, जिसे को पायलट कहते हैं भाई। जैसे मैंने अभी आपको ओपेरा दिखाया था ना, उसमें ओपेरा में जो एआई है गाइस वो आर्या के नाम पे, यहाँ पे को पायलट के नेम से, देखो ये को पायलट के नेम से यहाँ पे मतलब कि जो एज है गाइस उसने एआई का इंप्लीमेंटेशन किया है। और इसमें जो इंजन यूज हो रहा है ना वो चैट जीपीटी का ही जो अभी फोर मॉडल आया ना गाइस, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। लेकिन बिलीव में यार, जहाँ तक मैंने इसे यूज़ किया ना भाई, देखो चैट जीपीटी का इंटीग्रेशन तो किया है लेकिन उतनी अच्छी तरीके से यहाँ पे नहीं किया है। लेकिन जो इमेजेस भाई, ये जो एआई जनरेट करता है ना भाई, बहुत ही ज़्यादा कमाल का करता है, ठीक है। इसका जो इमेज जनरेट करने का जो टेक्नोलॉजी है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी ब्यूटीफुल इमेजेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। मैं अभी आपको एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। तो जो कमांड मैंने ओपेरा में दिया था वही मैं यहाँ पे भी डाल देता हूँ, ठीक है। एक सेकेंड मैं आर्या में वापस से जाता हूँ, क्या कमांड था, ये था ना, तो इसे मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और एज में आकर के यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ। तो अब देखते हैं भाई ये किस तरह का इमेज हमें जनरेट करके देखता है, देता है।
तो देखो यार ये आर्या इंजन के मुकाबले ना थोड़ा सा स्लो तो है भाई, ठीक है। यहाँ पे अभी हमने आर्या पे कमांड दिया था तो काफ़ी जल्दी जनरेट हो गया था, लेकिन यहाँ पे देखो भाई क्या कमाल का, मतलब कि एक काफ़ी रियलिस्टिक लुक टाइप भाई यहाँ पे आपको इमेजेस मिल चुका है और एक ही मतलब कि लुक से रिलेटेड चार इमेजेस यहाँ पे आपको देखने को मिल गया, ठीक है। तो किसी भी पर्टिकुलर इमेज पे क्लिक करके आप इस इमेज को डायरेक्टली आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो देखो ये को पायलट जो है ना, जो इमेज जनरेट करता है ना, वो आपके बिंग क्रिएटर से जनरेट करता है। तो ये दो तीन इंजन का यूज़ करता है, वो थोड़ी सी यार टेक्निकल बातें भाई, वो हम बाद में करेंगे। देखो यहाँ पे आपके सामने इमेज जनरेट हो चुका है, बस आप राइट क्लिक करो, इसे आप सेव कर लो, नहीं तो डायरेक्टली यहाँ पे सेव करके, नहीं तो डाउनलोड पे क्लिक करके आप इस इमेज को डाउनलोड कर सकते हो। तो इसका ए आई इंजन जो इमेज क्रिएटर वाला जो फंडा है ना भाई, वो काफ़ी कमाल का है, ठीक है। तो इमेज काफ़ी अच्छे से ये जनरेट करता है, लेकिन अगर टेक्स्ट बेस अगर आप कुछ क्वेश्चंस वगैरह का आंसर वगैरह चाहते हो तो वो उतना ज़्यादा मुझे पसंद नहीं आया। हालांकि ऐसा नहीं है कि यहाँ पे गलत आंसर्स वगैरह आपको देखने को मिलेगा, सही मिलेगा, लेकिन उतना ज़्यादा यार नीट एंड क्लीन आपको देखने को नहीं मिलेगा जितना आर्या काम करता है। तो आर्या का जो इंजन है वो मुझे काफ़ी पसंद आया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एआई का भी इंटीग्रेशन देखने को मिल जाएगा। बाकी चीज़ें तो मैंने आपको इस साथ शेयर कर दिया। अब मैं आपको यहाँ पे पीडीएफ भी ओपन करके दिखाता हूँ कि इसमें आपको पीडीएफ में क्या क्या फीचर मिल जाते हैं भाई, ठीक है। तो यहाँ पे हम ओपन करते हैं इस बार एज में, ठीक है। तो अब देखो भाई यहाँ पे जैसे आप पीडीएफ ओपन करोगे ना, एनोटेशन से रिलेटेड भर भर के फीचर्स आपको इस ब्राउज़र में मिल जाता है। तो टॉप पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको भाई हाईलाइट का काफ़ी कमाल का फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। आप हर एक चीज़ यहाँ पे आप कर पाओगे भाई, क्या नहीं कर सकते हो देखो यहाँ पे, ठीक है। हाईलाइट वगैरह सब चीज़ आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आप टेक्स्ट लिखना चाहो तो आप टेक्स्ट भी एंटर कर सकते हो भाई, ठीक है। इसे डिलीट करना चाहो तो आप डिलीट कर सकते हो, या फिर आप लिखे हुए टेक्स्ट को लिख दो, उसके बाद ये देखो इरेजर का ऑप्शन मिल जाता है, इससे आप ये जो एनोटेशंस आपने किया है हाईलाइट्स, इसे आप डिलीट कर सकते हो, लेकिन टेक्स्ट को नहीं, ठीक है। और यहाँ पे आस्क को पायलट का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो पीडीएफ से रिलेटेड अगर मान लीजिए बहुत बड़ी फाइल है आपकी पीडीएफ की और आपको समझ नहीं आ रहा कि वो पैरा कहाँ पे है, आपको बस स्क्रॉल किए जा रहे हो, तो उस केस में ये आस्क पायलट का जो को पायलट है इसका आप यूज़ कर सकते हो। इससे आप पूछोगे अपने पीडीएफ से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें, ये आपको इंस्टेंट बता देगा कि वो कहाँ पे है, उससे रिलेटेड आपको टेक्स्ट ये दे देगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो वाइड वगैरह आपको करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो, जूम आउट जूम इन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ से डायरेक्टली आप इस पेज को व्यू कर सकते हो, ठीक है। प्लस यहाँ से आप प्रिंट आउट कर सकते हो, सेव कर सकते हो इसे पीडीएफ फॉर्मेट वगैरह में। सेटिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। और जैसे आप राइट क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो जो बेसिक चीज़ें वो भी आपको यहाँ भी देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी एडवांस इसका जो पीडीएफ रीडर है भाई वो है, ठीक है। तो यहाँ पे वो सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो एक पर्टिकुलर यूज़र को भाई चाहिए, ठीक है, जिस वजह से ये ब्राउज़र मुझे काफ़ी अच्छा लगता है भाई, ठीक है। तो इसका जो पीडीएफ रीडर और ये जो साइड पैनल और इसका जो रीडिंग मोड है वो भी काफ़ी कमाल का है। तो अब मैं आपको रीडिंग मोड भी दिखा देता हूँ भाई, ठीक है। इतनी सारी चीज़ें दिखा दिया तो रीडिंग मोड क्यों छोड़ दे भाई, वो भी हम दिखा देते हैं। वो भी भाई एज का काफ़ी ज़्यादा मस्त है, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। तो एज जो ये ब्राउज़र है ना भाई, बाकी ब्राउज़र से ना फीचर्स के मुकाबले में काफ़ी आगे। मैंने काफ़ी सारे ब्राउजर्स भाई चेक कर लिया भाई अपने लेवल पे, ठीक है, क्योंकि मैं भी भाई इन्हीं सब चीज़ों में भाई काफ़ी ज़्यादा मुझे पसंद है यार उलझना, ठीक है। तो मैं भाई सर्च करता रहता हूँ यार बेस्ट से बेस्ट, तो वन ऑफ द बेस्ट भाई माइक्रोसॉफ्ट का ही ब्राउज़र मुझे लगा यार, ठीक है, जितने भी मैंने इंटरनेट से ब्राउज़र डाउनलोड किया, यूज़ किया। तो अब मैं आपको देखो ये स्टोरी यहाँ पे ओपन हो गया, इसका रीडिंग मोड आपको दिखाता हूँ। तो टॉप पे आपको देखो यहाँ पे लाउड मोड का भी ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना तो ये पूरे पैरा को आपको पढ़ के सुनाएगा, चाहे हिंदी में हो, इंग्लिश में हो, बंगाली में हो, मराठी में हो, हर एक लैंग्वेज को भाई ये जो एज ब्राउज़र है वो सपोर्ट करता है। तो सबसे पहले हम रीडिंग मोड पर क्लिक करते हैं। तो जो एज है ना रीडिंग मोड को यहाँ पे कहता है इमर्सिव रीडर, ठीक है। तो F9 भी की अगर आप प्रेस करोगे तो रीडिंग मोड आपका ओपन हो जाएगा। तो इस पर हम क्लिक करते हैं तो अब देखो जो आपका कंटेंट है वो रीड मोड पे ओपन हो चुका है और सारे एड्स वगैरह यहाँ से गायब हो चुके हैं और नीट एंड क्लीन आप रीडिंग कर सकते हो। और यहाँ पे देखो ऊपर टॉप पे रीड लाउड का भी ऑप्शन आपको मिलता है, जिसपे आपको खुद ये जो ब्राउजर है वो रीड करके सुनाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसे अगर ओपन करूँगा तो आपको सुनाई नहीं देगा क्योंकि मैं स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आप अपने लेवल पर चेक कर लेना इस फीचर्स को, आप इसके दीवाने हो जाओगे, ठीक है। यहाँ पे देखो टेक्स्ट प्रेफरेंस का भी ऑप्शन मिल जाएगा, काफ़ी सारा भाई ऑप्शन आपको मिलता है और वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री में यार, ठीक है। बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे जिसमें आप काफ़ी कुछ चेंजेस कर सकते हो भाई। थीम वगैरह में भी आप चेंजेस कर सकते हो। देखो यार कितने सारे लाजवाब ऑप्शंस आपको मिल जाता है भाई, ठीक है। आप टेक्स्ट को जूम आउट जूम इन कर सकते हो भाई, ठीक है। यहाँ पे रीडिंग प्रीफरेंस में आप चेंजेस कर सकते हो। देखो लैंग्वेज को यहाँ तक कि आप ट्रांसलेट कर सकते हो। अगर आप इस लैंग्वेज को भाई उर्दू, मलयालम, जिस भी लैंग्वेज में आप चाहते हो उसमें ट्रांसलेट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे भर भर के लैंग्वेज के ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं भाई काफ़ी ज़्यादा एडवांस ब्राउज़र है भाई। अब मैं आपको इसका थोड़ा सा स्क्रीनशॉट वाला जो फीचर है गाइस वो भी दिखा देता हूँ, जो अभी मैंने आपके साथ ओपेरा में शेयर किया था, ठीक है, वो भी आप देख लो। ये टॉप पे देखो ये जो कैची सा बना है ना, ये स्क्रीनशॉट है, इस पर आप क्लिक कर दो, ये लो भाई आपका स्क्रीनशॉट यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। आप किसी भी एरिया को जैसे आप क्रॉप करना चाहते हो, मतलब कि स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो, बस वहाँ पर ड्रैग करो अपने कर्सर को, आपके सामने आ जाएगा। और अगर इसमें आपको एनोटेशंस वगैरह चाहिए तो सिंपली ये देखो मार्कअप कैप्चर पे आप सिंपली क्लिक कर दो और यहाँ पे आपको जो बेसिक जो एडवांस मतलब कि जैसे ओपेरा की तरह यहाँ पे एनोटेशंस का ऑप्शंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जो जनरल यूजेस में जो एनोटेशंस ज़्यादातर जो यूज़ होता है भाई वो आपको मिल जाता है। देखो हाईलाइट वगैरह आपको करना है, इरेज वगैरह करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। प्लस यहाँ से भी आप इस फिर स्क्रीनशॉट को सेव वगैरह कर सकते हो अपने डेस्कटॉप के ऊपर या डाउनलोड सेक्शन में, ठीक है। तो भाई देखो जितने भी फीचर्स आपको चाहिए या एक पर्टिकुलर यूज़र को चाहिए होता है ना ब्राउज़र से रिलेटेड, वो सारे फीचर्स भाई आपको किसी और ब्राउज़र में नहीं, एज में ही देखने को मिलेगा, जो पहले से ही भाई आपके लैपटॉप में पड़ा होता है, जिसे लोग भाई इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। तो ये अब पहले वाला भाई एक्सप्लोरर नहीं रहा, अब ये एज है भाई जहाँ पे काफ़ी भर भर के एडवांस फीचर्स आपको देखने को मिलता है। और इसमें बस एक फीचर लैक करता है भाई, एड ब्लॉकर आपको देखने को नहीं मिलेगा, बाकी ट्रैकर ब्लॉकर वगैरह का फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। और खुद मतलब कि यहाँ पे एक सिक्योरिटी आपको मिलेगा यार, स्मार्ट डिफेंडर करके क्या था, एक सेकंड में आपको दिखाता हूँ भाई। सिक्योरिटी में जाते हैं और यहाँ पे एक फीचर दिमाग में नहीं आ रहा, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ ये वाला यार देखो, ये माइक्रोसॉफ्ट का खुद का भाई सिक्योरिटी इंजन है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर स्मार्ट स्क्रीन आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये कई हद तक यार एंटी फिशिंग से आपको बचाएगा, मतलब ये किसी कोई भी ऐसा अनवांटेड वगैरह वेबसाइट अगर आप ओपन करते हो ना, तो ये जो फीचर है ना आपको, आपको मतलब कि उस वेबसाइट को ओपन करने से बचाएगा भाई, ठीक है। वो वेबसाइट ओपन ही नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये काफ़ी अच्छा सिक्योरिटी लगा मुझे इसमें, जो एज में आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है। तो अलग से आपको किसी भी तरह की सिक्योरिटी पर्पज से एक्सटेंशन इंस्टॉल करने की आ, मुझे तो नहीं लगता भाई एज में ज़रूरत है यार, ठीक है। बाकी यहाँ पे जो मैंने आपको बताया कि एड ब्लॉकर का फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो बेसिक से जो एडसेंस के एड्स वगैरह कई हद तक ब्लॉक होता है, लेकिन अधिकतर जो एड्स है जो बाकी वेबसाइट्स वगैरह पे आपको देखने को मिलेगा वो भाई ये जो ब्राउज़र है भाई वो ब्लॉक नहीं कर पाता है, ठीक है। बाकी आप इसके लिए एक्सटेंशन का यूज़ कर सकते हो। तो टोटली यार अगर आप मैं फाइनल डिसीजन की बात करूँ तो मुझे यार नंबर वन पे भाई ये ब्राउज़र लगता है। अगर आप अपने लेवल पे इस अगर आप यूज़ करोगे ना, यहाँ पे देखो बहुत सारे फीचर है, हर एक चीज़ मैं आपको नहीं बता सकता भाई, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, डेडिकेटेड वीडियो बनाना पड़ेगा। इसलिए गाइस देखो जो इंपॉर्टेंट फीचर्स था वो मैंने आप सभी के साथ शेयर कर दिया, और जो बेस्ट ब्राउजर थे भाई टॉप थ्री वो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि मैंने काफ़ी रिसर्च किया भाई, उसके बाद मैंने ये टॉप थ्री ब्राउजर्स भाई एनालाइज किया, निकाला, ठीक है। एक तो हम बहुत पहले से यूज़ करते हुए आ रहे थे, और एक तो प्री इंस्टॉल पहले से था जिसे हम इग्नोर कर रहे थे, और एक नया जो कि हमने भाई इंटरनेट से डाउनलोड किया वो है ओपेरा, ठीक है। तो यही तीन ब्राउज़र है, बाकी आपको और कोई ब्राउज़र रखने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहो तो इन तीनों में से कोई भी एक यूज़ कर सकते हो। मैं तो भाई देखो तीनों को यूज़ करता हूँ अलग अलग पर्पज़ से। देखो ज़्यादातर ना मैं प्राइमरी अगर मैं यूजर्स की बात करूँ तो मैं क्रोम को यूज़ करता हूँ काफ़ी सारे एक्सटेंशंस को यूज़ करके। अगर आप थोड़े से टेक्निकल हो तो आपको कोई अदर ब्राउज़र यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो, नया लैपटॉप लिया है, फर्स्ट टाइम है आपका, तो उस केस में इसमें गाइस मैं आपको यार एज ब्राउज़र ही ज़्यादा रिकमेंड करूँगा, क्योंकि यहाँ पे आपको सारे फीचर्स भर भर के देखने को मिल जाता है जो कि एक बेसिक यूज़र को चाहिए, ठीक है। बाकी मैं इन तीनों का किस तरह से यूज़ करता हूँ, प्राइमरी तो मैं भाई ये क्रोम ब्राउज़र ही यूज़ करता हूँ, और सेकेंडरी मैं फिर ओपेरा यूज़ करता हूँ जस्ट फॉर एआई इंजन और वीपीएन के लिए, और जो ये एज ब्राउज़र है ना इसे मैं पीडीएफ रीडिंग और स्क्रीनशॉट वगैरह के लिए यूज़ करता हूँ भाई, ठीक है।
क्योंकि इसमें इससे अच्छा ब्राउज़र मुझे नहीं लगता कोई और है। पीडीएफ रीडिंग और मतलब कि ये रीडिंग मोड और स्क्रीनशॉट वगैरह के लिए मैं ज़्यादातर इसका ही यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से यार आप इन तीनों ब्राउज़र्स का यूज़ कर सकते हो। आई होप यार आपका जो ब्राउज़र से रिलेटेड कन्फ्यूज़न है भाई वो कई हद तक दूर हो जाएगा। और अभी भी अगर आप कन्फ्यूज़ हो तो चुप करके बस आप एज ब्राउज़र का यूज़ करो और किसी ब्राउज़र को भाई आप देखो मत, ठीक है। क्रोम ब्राउज़र भी अब पुराना टाइप हो चुका है भाई, ठीक है। तो काफ़ी लोग यार एज की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं या फिर कुछ लोग भाई ओपेरा की तरफ जा रहे हैं। बाकी आपका पर्सनल प्रेफरेंस है, जो आपको अच्छा लगता है भाई वो आप यूज़ करो, ठीक है। क्योंकि इन सब चीज़ों में कन्फ्यूज़न लाजमी है, कन्फ्यूज़न हो गई, क्योंकि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ेगी वैसे वैसे भाई नया सॉफ्टवेयर मार्केट में आता जाएगा, तो आपका मन करता रहेगा। जैसे स्मार्टफोन के पीछे लोग दौड़ते रहते हैं ना, आज कुछ खरीद लिया तो कल फिर बोलते हैं कि हम वो खरीदेंगे, तो उसी तरह का कुछ केस होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बदलने वाली नहीं है, लेकिन जो टॉप थ्री था वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, बाकी आपकी मर्जी है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.